करेंगे, जो है isalpha ठीक है? तो इसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ सिनेरियोज को नोट किया है। वन बाय वन हम वो सिनेरियोज को गो थ्रू करेंगे और उसका आउटपुट समझेंगे कि क्या वो बेनिफिट है जहाँ पे जिसके लिए हमारे को यूज़ करना होता है isalpha ठीक है? तो पहला सिनेरियो देखते हैं। पहले सिनेरियो में हमने क्या किया है, एक स्ट्रिंग बनाया है, एक वेरिएबल में हमने स्टोर किया है शर्मित, और फिर हमने उसको एज इट इज़ प्रिंट किया, जैसा हम हर सेशन में करते हैं। तो हम हमारे स्क्रीन पे पहले आउटपुट शो करेंगे जिसमें विदाउट चेंजेस जो टेक्स्ट है वो शो होगा। उसके बाद में हम क्या कर रहे हैं, एक स्ट्रिंग कॉन्कैट कर रहे हैं इज अल्फाबेटिक, और इसके साथ में यूज कर रहे हैं isalpha. तो isalpha क्या करता है, जैसे हमने लास्ट सेशन में देखा था इस डिजिट के बारे में, तो वो क्या करता था, वो चेक करता था कि पूरी जो स्ट्रिंग में जो कैरेक्टर्स हैं वो डिजिट हैं क्या। अगर होता था तो वो ट्रू रिटर्न करता था, अदरवाइज वो फॉल्स रिटर्न करता था। तो वैसे ही यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम चेक करते हैं कि वो अल्फाबेटिक है क्या, कैरेक्टर्स हैं क्या उसमें। अगर कैरेक्टर्स होंगे, सभी चीज़ कैरेक्टर होगी तो वो रिटर्न करेगा ट्रू, अदरवाइज वो रिटर्न करेगा फॉल्स। ठीक है, तो इसके बाद में यहाँ पे हमने उसको प्रिंट किया। प्रिंट करने के लिए ये क्या बुलियन वैल्यू रिटर्न करता है, इसलिए हम इसको पहले स्ट्रिंग में कन्वर्ट करेंगे। तो एस टी आर से मैंने इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दिया और बैक स्लैश एन करके लाइन को चेंज किया। अब मैं इसको रन करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट टिल्ड प्रेस करूंगा अपने कीबोर्ड पे, जिससे वो मेरा टर्मिनल को ओपन करेगा। और जैसे ही कंट्रोल शिफ्ट टिल्ड मैंने प्रेस किया, जैसे ही वो टर्मिनल ओपन होगा उस पर हम लिखेंगे Python और फिर प्रोग्राम का नेम डॉट py, तो उससे वो मेरा प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर देगा। ठीक है, तो मैं इसको यहाँ पे जैसे ही टर्मिनल हमारा ओपन होगा तो हम लिखेंगे Python. तो मेनली ये हम तभी यूज़ करते हैं isalpha method को जब भी हमारे पास कोई ऐसी रिक्वायरमेंट है कि मान लो आपके पास कोई आर्ग्यूमेंट आ रहा है या कोई वेरिएबल ऐसा आपने रिसीव किया है जिसमें बहुत सारा डेटा स्टोर्ड है और उस डेटा में आपको वेरीफाई करना है कि वो सारा डेटा जो है वो अल्फ़ाबेटिक है या नहीं है। अगर वो इस डिजिट से रिलेटेड है, मतलब आपको डिजिट वेरीफाई करनी है तो आप उस केस में इस डिजिट का यूज करोगे, और अगर आपने अल्फ़ाबेटिक को चेक करना है तो उस केस में आप isalpha वाला बिल्ट इन function का या method का यूज़ करोगे। ठीक है, टर्मिनल ओपन हो गया। अब हम यहाँ क्या करेंगे, Python लिखेंगे, Python स्पेस देंगे, प्रोग्राम का नेम देंगे। प्रोग्राम का नेम मेरे केस में है six session nineteen dot py, तो मैंने वो यहाँ पे मेंशन किया और एंटर हिट कर देंगे। तो ये क्या करेगा, सारे आउटपुट को शो कर देगा। तो हम पहले सिनेरियो का आउटपुट देखेंगे, पहले जो इनिशियल टू लाइन है, तो यहाँ पे क्या रिटर्न किया इसने, ट्रू। ट्रू इसलिए रिटर्न किया कि ये जो सब वैल्यूज हैं वो एज ए कैरेक्टर ही है, तो इसमें इज अल्फाबेटिक में isalpha में हमारे को ट्रू रिटर्न हुआ। सेकंड सिनेरियो देखते हैं। सेकंड सिनेरियो में हमने क्या किया, स्ट्रिंग में थोड़ा सा चेंजेस किया, यहाँ पे हमने वन टू थ्री को ऐड कर दिया। तो ये क्या करेगा, सेम method से आप यहाँ यूज करोगे टेक्स्ट डॉट अल्फा, और जो टेक्स्ट है वो हमारे वेरिएबल का नेम है। अगर आपका वेरिएबल का नेम कुछ और है तो आप वो रख सकते हो। तो ये चेक करके बताएगा कि ये सब अल्फाबेट है या नहीं। तो सेकंड सिनेरियो का आउटपुट देखते हैं। यहाँ पे फॉल्स आना चाहिए, फॉल्स आ रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमारे पास वन टू थ्री ऐड है, तो वन टू थ्री तो अल्फाबेट नहीं है, तो इसलिए वो उसको फॉल्स रिटर्न कर रहा है।
थर्ड सिनेरियो में हमने क्या किया, isalpha यूज़ किया Tech Sharmit स्पेस के साथ में, तो वहाँ पे देखते हैं क्या आ रहा है आउटपुट। यहाँ पे रिटर्न कर रहा है फॉल्स, ठीक है। तो यहाँ पे इज अल्फ़ाबेटिक में फॉल्स को रिटर्न कर रहा है। फॉल्स क्यों रिटर्न किया? क्योंकि यहाँ पे हमारे पास स्पेस था और स्पेस को ये एज ए अल्फ़ाबेट कंसिडर नहीं करता, स्पेस को ये इग्नोर करता है। तो यहाँ पे इसलिए इसने इसको मीन्स इग्नोर नहीं, कंसिडर नहीं करता एज ए अल्फ़ाबेट, तो इसने यहाँ पे रिटर्न किया फॉल्स। अब हम देखते हैं फोर्थ सिनेरियो। फोर्थ सिनेरियो में मैंने क्या किया है, यहाँ पे एक सिंबल यूज किया है एट द रेट का, तो इस केस में भी ये फॉल्स रिटर्न करना चाहिए, तो यहाँ पे क्या कर रहा है, फॉल्स ही रिटर्न कर रहा है। तो ये कुछ चार सिनेरियोज हैं जिसमें हम isalpha मोस्टली यूज़ करते हैं। जब भी आपको कोई डेटा को वेरीफाई करना है कि वो अल्फ़ाबेटिक है या नहीं है, तो उस केस में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। आई होप ये सेशन आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.